हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करने वाले हैं और एक नए ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन सेट के बारे में जो कि केमिस्ट्री के हैं और ये जो है सेट नंबर सिक्स है। और इससे पहले के यदि आप सेट को नहीं देखे हैं तो वीडियो के प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं और यदि आप किसी भी सब्जेक्ट के ऐसे ही ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन सेट को देखना चाहते हैं तो वो भी आप वहां से देख सकते हैं। और यदि आप हमारे हर अपडेट से जुड़े रहना चाहते हैं तो अभी चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा पदार्थ एक अतिशीतित द्रव है? लकड़ी, कांच, आइसक्रीम या अमोनिया? तो इसका सही आंसर हो जाएगा कांच। कांच एक अतिशीतित द्रव है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में कौन सी हरित गृह गैस है? Sulphur dioxide, methane, carbon dioxide, ये सभी। तो हरित गृह जो गैस है वो ये सभी है, यानी सल्फर डाइऑक्साइड भी है, मीथेन भी है और कार्बन डाइऑक्साइड भी है। अगला प्रश्न है, फास्फोरस प्रचुरता से किसमें पाया जाता है? विटामिन में, प्रोटीन में, वसा में या इसमें से कोई नहीं? तो फास्फोरस जो सबसे अधिक पाया जाता है वो प्रोटीन में पाया जाता है। अगला प्रश्न है, हीरे का एक कैरेट कितने मिलीग्राम का होता है? 155 मिलीग्राम, 250 मिलीग्राम, 200 मिलीग्राम या 150 मिलीग्राम? तो इसका सही आंसर हो जाएगा 200 मिलीग्राम। धातु के ऑक्साइड प्रायः होते हैं अम्लीय, क्षारीय, उदासीन, ये सभी। तो जितने भी धातु के ऑक्साइड होते हैं प्रायः वे क्षारीय होते हैं। अगला प्रश्न है, आग बुझाने वाली गैस कौन सी है? नाइट्रोजन, कार्बन डाइऑक्साइड, ऑक्सीजन या इसमें से कोई नहीं? तो आग बुझाने वाला जो गैस होता है वो होता है कार्बन डाइऑक्साइड। अगला प्रश्न है, हंसाने वाली गैस है हीलियम, नाइट्रोजन, नाइट्रस ऑक्साइड या हाइड्रोजन? तो हंसाने वाला जो गैस होता है वो होता है नाइट्रस ऑक्साइड। अगला प्रश्न है, सूर्य में होता है हाइड्रोजन व हीलियम, नाइट्रोजन, ऑक्सीजन या फास्फोरस? तो सूर्य में जो होता है वो होता है हाइड्रोजन व हीलियम। मानव शरीर में प्रचुर मात्रा में कौन सा तत्व होता है? ऑक्सीजन, कार्बन, नाइट्रोजन या आयरन? तो इसका सही आंसर होगा ऑक्सीजन। अगला प्रश्न है, रबड़ के बल्किनीकरण के लिए उसमें मिलाया जाता है कार्बन, फास्फोरस, मीथेन या सल्फर? तो बल्किनीकरण के लिए जो मिलाया जाता है रबड़ में वो सल्फर मिलाया जाता है। अगला प्रश्न है, नाभिक रिएक्टरों में ग्रेफाइट का प्रयोग किया जाता है स्नेहक के रूप में, विमंदक के रूप में, ईंधन के रूप में या इसमें से कोई नहीं? तो नाभिक रिएक्टर में जो प्रयोग होता है ग्रेफाइट का वो विमंदक के रूप में होता है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में कौन सी गैस न्यूनतम तापमान पर द्रव में बदल जाती है? नाइट्रोजन, हीलियम, ऑक्सीजन या हाइड्रोजन? तो इसका सही आंसर हो जाएगा हाइड्रोजन।
ऑटोमोबाइल द्वारा निष्कासित मुख्य नुकसानदेह गैस जिससे वायु प्रदूषण होता है, निम्नलिखित में कौन सी है? Carbon dioxide, carbon monoxide, methane या ओजोन। तो इसका सही आंसर होगा कार्बन मोनोऑक्साइड। अगला प्रश्न है, विसंक्रमण के बाद जल में उपलब्ध क्लोरीन की मात्रा को कहते हैं। मुक्त उपलब्ध क्लोरीन, संयुक्त उपलब्ध क्लोरीन, मुक्त क्लोरीन या अपशिष्ट क्लोरीन। तो इसका सही आंसर हो जाएगा अपशिष्ट क्लोरीन। निम्नलिखित में से कौन सी गैस ग्रीन हाउस गैस नहीं है? कार्बन डाइऑक्साइड, क्लोरोफ्लोरोकार्बन, हाइड्रोजन या नाइट्रिक ऑक्साइड। तो इसका सही आंसर होगा हाइड्रोजन। अगला प्रश्न है, जल का शुद्धतम रूप होता है अशुद्ध जल, वर्षा का जल, भौम जल या नल का जल। तो इसका सही आंसर हो जाएगा वर्षा का जल। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से प्रमुख ग्रीन हाउस गैस कौन सी है? Carbon dioxide, carbon monoxide, freon या इसमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा कार्बन डाइऑक्साइड। अगला प्रश्न है, मौसमी गुब्बारों में कौन सी गैस भरी रहती है? वायु, हीलियम, हाइड्रोजन व नाइट्रोजन। तो मौसमी गुब्बारों में जो भरी होती है वो हीलियम गैस भरी होती है। अगला प्रश्न है, हीरा और ग्रेफाइट होते हैं समाकृतिक, आइसोबार, अपरूप या आइसोमर। तो इसका सही आंसर हो जाएगा अपरूप। हीरा और ग्रेफाइट जो है एक दूसरे के अपरूप हैं, कार्बन के अपरूप होते हैं ये दोनों। अगला प्रश्न है, कार्बन डेंटिंग निम्न में किसकी आयु निर्धारण हेतु प्रयुक्त होती है? पौधे की, चट्टानों की, जीवाश्म की या ये सभी। तो कार्बन डेंटिंग के द्वारा जीवाश्मों की आयु का जो है निर्धारण किया जाता है। अगला प्रश्न है, दियासलाई की नोक में क्या रहता है? लाल फास्फोरस, श्वेत फास्फोरस, फास्फोरस ट्राइक्लोराइड या इसमें से कोई नहीं। तो दियासलाई की जो नोक में होता है यानी माचिस की तिल्ली में, वो होता है लाल फास्फोरस। अगला प्रश्न है, हीरे का खनिजीय बनावट क्या है? नाइट्रोजन, कार्बन, जस्ता, ये सभी। तो हीरे का जो खनिजीय बनावट होता है वो कार्बन से बना होता है और हीरा शुद्ध कार्बन होता है। अगला प्रश्न है, हीलियम की खोज किसने की थी? सीले, लॉकेयर, हेनरी कैवेंडिश या इसमें से कोई नहीं। तो हीलियम का जो खोज किया था वो किया था लॉकेयर ने। अगला प्रश्न है, सर्वाधिक यौगिक बनाने वाली अक्रिय गैस है? जेनॉन, आर्गन, हीलियम, ऑक्सीजन। तो सर्वाधिक यौगिक बनाने वाला जो अक्रिय गैस है वो है जेनॉन। अगला प्रश्न है, ओजोन परत मुख्यतः कहाँ अवस्थित रहती है? आयनोस्फीयर में, ट्रोपोस्फीयर में, स्ट्रेटोस्फीयर में या इसमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा स्ट्रेटोस्फीयर।
ग्रीन हाउस गैसों के उत्सर्जन में किस देश का सर्वाधिक योगदान है? संयुक्त राज्य अमेरिका का, भारत का, चीन का या जापान का? तो ग्रीन हाउस गैस जो सबसे अधिक उत्सर्जन होता है वो होता है संयुक्त राज्य अमेरिका में। अगला प्रश्न है, कठोर जल से कैल्शियम व मैग्नीशियम निकालने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? जल मृदुकरण, फिल्ट्रेशन, अवसादन या जो है इसमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर होगा फिल्ट्रेशन। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस एक को स्ट्रेंजर गैस भी कहते हैं? आर्गन को, हीलियम को, नियॉन को या जेनॉन को? तो इसका सही आंसर हो जाएगा जेनॉन को। वायु में कौन सी नोबल गैस नहीं होती है? आर्गन, हीलियम, रेडॉन या नियॉन? तो वायु में जो नोबल गैस नहीं होती है वो है रेडॉन। अगला प्रश्न है, एक विद्युत बल्ब के जीवन को बढ़ाने के लिए सामान्यतः उसे किससे भरा जाता है? यानी नाइट्रोजन गैस भरा होता है विद्युत बल्ब में, या आर्गन होता है, या हाइड्रोजन होता है, या क्रिप्टॉन होता है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आर्गन। विद्युत बल्ब में प्रयुक्त गैस कौन सी है? हाइड्रोजन, रेडॉन, अक्रिय गैस या आर्गन? तो इसका सही आंसर हो जाएगा अक्रिय गैस, जो कि आर्गन होता है और आर्गन एक अक्रिय गैस है। अगला प्रश्न है, मौसम विज्ञान संबंधी प्रेक्षण के लिए निम्नलिखित में से किसको गुब्बारों में भरने में उपयोग में लाया जाता है? हीलियम, हाइड्रोजन, नाइट्रोजन या मीथेन? तो इसका सही आंसर हो जाएगा हीलियम। अक्रिय गैसों की खोज का श्रेय किसे प्राप्त है? रैमजे, लोकेयर, सीले या इसमें से कोई नहीं। तो अक्रिय गैसों के खोजने का जो श्रेय प्राप्त है वह है रैमजे को। अगला प्रश्न है, भूपर्पटी में सबसे कम मात्रा में पाया जाने वाला तत्व है? स्टेटिन, क्लोरीन, मैग्नीज या जो है इसमें से कोई नहीं। तो सबसे कम मात्रा में जो पाया जाने वाला तत्व है वह है स्टेटिन। तो फ्रेंड्स, सभी के लिए बस इतना ही। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें और यदि आप हमारे हर अपडेट से जुड़े रहना चाहते हैं तो अभी चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। जय हिंद, वंदे मातरम।